कि अकसर आपने देखा होगा पति दूखी होते मेचारे एक ऐसा ही दूखी पती अदालत में पहुंच गया अपनी पत्नी से तलाक लेने के लिए बोला जसाब मुझे मेरी बीवी से तलाक चाहिए तो हग चाहिए मुझे मेरी बीवी से क्योंकि पिछले एक साल से मेरी बीवी ने मेरे साथ बात नहीं की है जज बोला एक बार फिर से सोच लो ऐसी बीवी किस्मत वालों को ही मिलती है और कई पती जो हैं अपने पत्नियों से दुखी भी होते हैं खुश भी होते हैं लेकिन ज्यादा तर आपने देखा होगा शक्की पती होते हैं शक्क करते हैं अपनी बीवी पर खासकर खूबसूरत बीवी उस पर बहुत शक्क होता है यह किसको देख रही है क्यों देख रही है उसकी तरीफ क्यों कर रही है एक ऐसा ही शक पती मरते वक्त अपनी पतनी से बोला अब पतनी बोली जी हां जी क्या बात है पतनी मैं सारी उमर तुल पर शक करता रहा कितना बड़ा गदा था मैं मुझे माफ कर देना पतनी नहीं नहीं कोई बात नहीं हो जाता है नहीं बस अब मैं मरने वाला हूं लेकिन मरने से पहले मैं अपना शक दूर करना चाहता हूं क्लियर करना चाहता हूं मैं कुछ तुछ से पूछना चाहता हूं सच सच बताओगी पतनी बोली जी पूछो कोई बात नहीं आज मैं सच सच बता दूंगी कोई बात नहीं तदी बोला पतनी हमारे पांच लड़के हैं चार लड़के तो मेरी आग्या में रहे जिंदगी बर जो मैं कहता रहा वो करते रहे तने अच्छे बच्चे आइम वेरी हैपी उन चारों से बड़ा खुश हूं मैं पर एक कमीना बच्चा जिंद किस कमीने बाप का है पतनी बोली बुरा मत मानना जी बस वही बच्चा आपका है